दोस्तों, आयशर मोटर्स ने लॉन्च कर दिया है अपना नया पिकअप जो कि आएगा दो टन से लेके साढ़े तीन टन जीवीडब्ल्यू कैपेसिटी के साथ। दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त लुक के साथ ये आ रहा है। इसको देखने में भी ये पता चल रहा है कि ये पिकअप का जो साइज़ है काफ़ी बड़ा है। ओवरऑल जो इसका कैबिन का लुक है बहुत ज़बरदस्त लुक है। इसका जो इंटीरियर जो कैबिन का है बहुत ज़बरदस्त है। और कैबिन में आपको यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि ऐसा कैबिन बना के दिया गया है कि जो बिल्कुल कार जैसा कैबिन होने वाला है। दोस्तों, ये आपको बहुत सारे ऑप्शंस में मिलेगा। यहाँ पर आपको ये डीजल ऑप्शन में मिलेगा, सीएनजी ऑप्शन में मिलेगा और इसके साथ साथ आपको ये यहाँ पर ईवी के ऑप्शन में मिलेगा। तो आज मैं इसको कंपेयर करने वाला हूँ फेमस सबसे ज़्यादा यहाँ पर पसंद किए जाने वाले Ashok Leyland Dost सीरीज के साथ। दोस्तों, video बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप video को अंत तक देखिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे। तो सबसे पहले ओवरऑल लुक की बात करें तो दोस्त सीरीज़ का जो कैबिन आता है ये इंडिया में बहुत ज़्यादा फेमस एक पिकअप ट्रक सीरीज़ है। इसको बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। इस पिकअप के द्वारा ही अशोक लेलैंड ने पिकअप की मार्केट में इंडिया में एंट्री की थी। आज ये आपको हर जगह साउथ से लेके नॉर्थ तक, ईस्ट से लेके वेस्ट तक और इवन इंडिया के बाहर भी इस प्रोडक्ट को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही अच्छा यहाँ खूबसूरत सा आपको कैबिन देखने को मिलता है इसमें। इसका इंटीरियर और एक्सटीरियर बहुत अच्छा रहता है। दोस्तों, इसका जो कैबिन रहता है इंजन के ऊपर रहता है। सेम ऐसे ही यहाँ पर आयशर मोटर्स के कैबिन की बात करें तो इसमें यहाँ पर आपको फुली फॉरवर्ड कैबिन दिया गया है, सेम दोस्त प्लस की तरह। इसमें भी इंजन इंजन के ऊपर यहाँ पर आपको कैबिन देखने को मिलेगा। दोस्तों, बहुत ही स्टाइलिश कैबिन देखने को मिलेगा, अच्छी विजिबिलिटी यहाँ पर देखने को मिलती है। कैबिन में यहाँ पर जो ओवरऑल लुक है, बम्पर है और चाहे फ्रंट फेशिया हो, आइसर की ब्रांडिंग हो, हेडलैम्प्स हो, इंडिकेटर्स हो, बहुत ही ज़बरदस्त डिज़ाइन के साथ यहाँ पर आपको मिलने वाला है। अब बात करते हैं इंजन के बारे में। दोस्त भी आपको यहाँ पर डीजल, इसके अलावा ये आपको सीएनजी ऑप्शन में देखने को मिलता है। यहाँ पर आइशर आपको डीजल, सीएनजी और ईवी ऑप्शन में देखने को मिलेगा। फ्यूचर में आपको यहाँ पर दोस्त प्लस का, दोस्त सीरीज का यहाँ पर ईवी वर्जन भी देखने को मिलेगा, जो कि अशोक लेलैंड ने ऑलरेडी बहुत सारे इवेंट्स में दिखाया हुआ है। तो जो तीनों, दोनों पिकअप हैं वो आपको एक साथ, एक जैसे फ्यूल ऑप्शन में, एक जैसे इंजन ऑप्शन में, एक जैसे बैटरी, एक जैसे मोटर ऑप्शन में देखने को मिलेंगे। दोस्तों, लोड बॉडी की बात करूं तो बहुत बड़ी लोड बॉडी यहाँ पर आपको दोस्त सीरीज में भी देखने को मिलती है। इसमें काफ़ी वेरिएंट्स आते हैं। इन वेरिएंट्स में आपको एप्लीकेशन के हिसाब से लोड बॉडी का साइज़, इंजन का पावर, टॉर्क देखने को मिलेगा। यहाँ आइशर में भी आपको बहुत सारे वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे, दो टन जीवीडब्ल्यू कैपेसिटी से लेके साढ़े तीन टन जीवीडब्ल्यू कैपेसिटी तक। तो इसमें भी लोड बॉडी के आपको बहुत सारे वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। दोस्तों, नंबर ऑफ टायर्स की बात करें तो अशोक लेलैंड के दोस्त सीरीज में यहाँ पर फ्रंट में दो टायर, रियर में दो टायर और एक spare tyre Ashok Leyland company आपको देती है। वहीं जो आइशर मोटर्स का पिकअप है इसमें भी आपको फ्रंट में दो टायर, रियर में दो टायर और एक स्पेयर टायर देखने को यहाँ पर मिलता है। तो नंबर ऑफ टायर्स आपको सिमिलर दोनों पिकअप ट्रक्स में देखने को मिलेंगे।
दोस्तों, इसके अलावा बात करते हैं कुछ और इनके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्त, जो पिकअप है इंडिया में ऑलरेडी ये बहुत टाइम से चल रहा है, लोग इसको पसंद करते हैं, बहुत ही मजबूत फ्रेम इसमें आपको देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर आपको लेडर टाइप फ्रेम रहता है। हैवी क्रॉस मेंबर्स का इसमें और हैवी साइड मेंबर्स का इसमें इस्तेमाल देखने को मिलता है। आइशर का पिकअप देख के भी ये पता चल रहा है कि यहाँ पर आपको बहुत हैवी फ्रेम देखने को मिलेगा। इसमें जो क्रॉस मेंबर्स होंगे, साइड मेंबर्स होंगे, बहुत हैवी मटेरियल के बने रहेंगे और इनकी जो स्ट्रेंथ है बहुत अच्छी स्ट्रेंथ आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पर आपको इसमें आइशर में जो बैटरी वाला पिकअप देखने को मिलेगा। अब धीरे-धीरे क्या हो रहा है कि ईवी का प्रचलन बढ़ते जा रहा है। अशोक लेलैंड ने ऑलरेडी दोस्त में यहाँ पर आ, बैटरी वाला जो ईवी वाला पिकअप है वो ऑलरेडी रिवील कर दिया है। बस उसका प्रोडक्शन का इंतज़ार है। प्रोटो तो हमने बहुत देख लिए हैं। जैसे ही शायद हो सकता है कि इस साल अशोक लेलैंड भी अपना इलेक्ट्रिक वर्जन मार्केट में कस्टमर्स के लिए उतार दे। अब देखना ये होगा, अभी तक आइशर का पिकअप मार्केट में आया नहीं है, कब ये आता है और कैसा इसका फीडबैक रहता है, कि कैसी इसकी पावर रहती है, कैसा इसका इंजन रहता है, कितना टॉर्क है। क्योंकि पिकअप में क्या रहता है कि इंजन जो रहता है बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर पोर्शन रहता है, क्योंकि इंजन के थ्रू यहाँ पर आ, हमारे इंडिया में जो पिकअप्स रहते हैं उनको इंजन के परफॉर्मेंस के बेस्ड में ही कस्टमर ज़्यादा लेते हैं। दोस्तों, ओवरऑल दोनों पिकअप ट्रक्स बहुत ही ज़्यादा मजबूत, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। आइशर के भी बहुत सारे ट्रक्स, पिकअप्स और इसके अलावा बसेज आपको देखने को मिलती है। दोस्तों, video कैसा लगा comment सेक्शन में बताइए। video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप अभी तक video को देख रहे हैं तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही हमारे वीडियोज़ को देखते रहिए, ऐसे ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।